पील्टी एड्यूकेर दे अज दे इस वीडियो सेशन दे विच मैं राजीव शर्मा साइंस दे अपक गौर्मेंट हाई स्कूल मजारा करना तों फ्रोटा सारे आंदा बहुत-बहुत स्वाइट करता ह। तों सारे नूं मेरे वोलों प्यार बरी सा सिकाल ते अज दी जो जो अपे आज संबंदत प्रशन उत्तर हन वो करने हन ते नाल दी नाल जो वेरी शोट अंसर कुर्शन दे वो भी करने हम जैसका कि इस वीडियो नूं शुरू तो लेगे एंड तक जरूर देखना ते शुरू कर दे हैं देखो असी क्योई भी टार्गेट रख दे हैं ते क समझना है प्रशन उत्तर करने तो पहला उस अध्याय विच यूज किते गई जो इंपोर्टेंट वर्ड्स ने महतापूरण शब्द उना बारे जानकारी होना पहुँ जरूरी है ते शुरू कर दे हैं महतापूरण शब्दा तो साठे कोल जो पहला शब्द है वो है जालन जालन की हुंदा है वट इस कमबस्चन सो जालन एक रसाइनिक प्रकर्म है जिस विच पदात ऑक्सीजन दी मजूद की देविच किर्या करता है यनि की ऑक्सीजन देना किर्या करता है ते दापूर्जा पैदा करता है So, when a combustible substance reacts in the presence of air and produces light and heat energy, then we can say the process is combustion. So, second question है, जालन जोग पदार्थ, ओ पदार्थ जो जाल साख दे हन, जालन जोग पदार्थ कहन दे हन, ना जालन जोग पदार्थ, ओ पदार्थ जो नहीं जाल साख दे, ओक्सिजन देनार अभी करिया नहीं कर दे, ते ना ही कोई पदार्थ जोग पदार्थ कहते हन, जिमें पद्थर है, काच्छ है, ओक्सिजन दे मजूद की देविच जाल दे नहीं, ते ना ही कोई उर्जा ताप जा प्रकाश, किसे उत्रा दी उर्जा एक पैदागार दे हन, अगला है जलन तापमान, पेरे बिच्चियों, ओक अड़ तो गड़ तापमान, जिस होते कोई पदार्थ जलन लगदा है, उसनू उस दा जलन तापमान कहने है, चीके, जिमें त अगला है, तो फटा फट उसनू आगला जान दी है, लेकिन दिवाली मौकें, जो तो फुल जड़ ये पजलानी होंदी है, तो काफी देर तक मुंबत्ती दी लाटते उपर उसनू रखना पेंदा है, यानि कि फुल जड़ लई बद तापमान दी लोड है, ते ओ तापमान जिसोते पदार्थ जलन लगदा है, नेक्स्ट है जलन शील पदार्थ, तो ओ पदार्थ, जिनादा जलन तापमान बहुत काट होंदा है, जल्दी आगफार लन दे है, एवजे पदार्थ, जलन शील पदार्थ अखन दे है, अगनी शामक, अगनी शामक की होंदा है, अगन और जंतरमसी अगनीक शामक कहते हैं नेक्स्ट है कलोरी मान कलोरी मान तो की पहव है सो फ्हेरे बत्चियों कलोरी मान तो पहव है कि जदो एक किलोग्राम पतार्थ जो जलन शीर है और पूरा जलन तो बहाद कोई मात्रा है एक मात्रा कोई मात्रा देवे चो हो उर्जा प्रदान करदा है उर्जा पैदा करदा है ठीक है ते उस मात्रा नो उस पदार्थ दा कलोरी मान कहन दे हाँ तो एक किलोग्राम पदार्थ दे पूराइं जननतों बाद प्राप्त और जादी मातरा नों ही कैलोरी मान केहा जानता है उस तो बाद है, गलोबल वार्मिंग की हुँदी है गलोबल वार्मिंग तरती दे बाता परण विच होली होली यहनि तेमी करती देना तापता बादा उसनों से ग्लोबल वार्मिंग कहन दे हाँ नेक्स्ट है साड़े कोल जो अपयासना संबंदत प्रशन उत्तर हन ओवसी हन करांगे ते साड़े कोल पहला प्रशन है कि जालन दिया प्रसितियां दी सूची बनाओ मतलब वो केडिये शर्ता हन जिना ते किसे भी पदार्थ दा मतलब पदार्थ केड़ा जो चलन शिलोवे वो जाल उड़ता है सो साड़े कोल जो सब तो पहली शर्त पुरी होने चाहिए है ओ है अक्सीजन दी मजूदगी कोई भी पदार्थ अक्सीजन दी मजूदगी देविच ही जालता है ते पदार्थ जलना ओ जलन जोग होना चाहिए ठीक जिप पदार्थ जलन जोग नहीं आप जिन्ना मर्जी ताप मान देजाए उन्हें जलना नीजे में पत्थर या काच्छ या ठीक है तो पदार्थ दा जलन शीलोणा पहुझ जो रही है ते तीसे कल है कि पदार्थ दा निमन जलन ताप मतलब के उस पदार्थ उस नशीलोगे ते उस दा जो निमन जलन ताप उसनों मिल रहा हुझ अगला प्रशन है खाली स्थान पर हो तब प्यर्विच्चों खाली स्थान पर नहीं है साथी कुल जो उड़ा है वो जह है कि लकड़ी आते कोला बलन नाल हवादा की हुंदा है प्यर्विच्चों लकड़ा आते कोला जो बलन नाल हवादा है तो वहाँ निकल दा है ना होंदा है एक मैं लिख दरना है या प्रोदूशन होंदा है चीक है नेक्स्ट है करा विच कम आउन वाला एक द्रव बालन केड़ा है तो वालन जो द्रव रूप दे विच है वो केड़ा आपा यूज कर दे हैं होदा हूँ आज कल तक है हर केड़ कर दे विच एलपीजी है लेकिन कई करना दे विच मिट्टी दा तेल बढ़ते हैं जाना है स्टोव देविच चीक है तो इसले ही अपना एथे परांगे मिट्ट मिट्टी दा तेल जो द्रव रूप देविच हुंदा है चीक है मिट्टी दा तेल नेक्स्ट है बलना शुरू होन तो पहला बालन नो उस दे डैश तक गरम करना जिरूरी है ते प्यारे बैचियों असी होनी पिछले प्रशन देविच पढ़के हटे हैं शर्तां देविच कि कोई प्रदार्थ उदों बालता है जो दों उस दे प्रजलन तापमान तक उसनों गरम करता जाता है ठीक है ना तो इस दा मतलब एथे की आएगा प्रजलन तापमान जिस दे जलन शील प्रदार्थ जा लुड़ता है प्रजलन तापमान एथे लिकोंगे प्रजलन ताप माई नेक्स्ट है तेल दी अगनु अग देश द्वारा कबु नहीं किता जा सकता जो पाणी नाल नांस नो कबू नहीं कार सागए या उपर या जाएगा तेल उपर योई तो पाणी द्वारा कबू करना ने कोशिच नहीं क्यों थी नेक्स वाड़ी को लेगा या कोश्चन के समझाओ के समझाओ के मोटर वाहना विच सी एनजी दी वर्तोनाल साड़े शेहरां दा प्रदूशन की में कट होया है पेरे बच्चियों असी सारी जान दे हैं कि वाहना दी तादात बहुत वाद गई है ठीक है मोटर साइकल, स्कूटर, ट्रक, ट्रैक्टर किन्हीं वाहन जड़े हैं बन्देनल ज़्यादा वाहन सड़कात ने जरांते हैं ते वो वाहन उन्ने ही तूम आचाड़ते हैं ते तूम में दनल की है प्रदूशन हो रहा है वाता परण जड़ा गंदा हो रहा है तो प्रशन ए है कि भी CNG दी वर्टो देनाल शेहरां दा प्रदूशन किवी कट होया है यह सी दस ना है ते प्यारे विच्छेओं अपन पता है कि CNG दी फुल फॉम क्यों दी है कंप्रेस्ट नेचुरल गैस एक साफ सुथरा बालना है ठीक है ते इनक साफ बालना के दिनाल हवा दा कोई प्रदूशन नहीं होंदा और इदेच पूरन बालन होंदा है पूरा ठीक है से कोई कारवन दे करनी बच देगी है अंजले सो CNG एक साफ गैसी बालन है ते इस दा हवा विच पूरन जालन होंदा है जिस्तों एक कोई भी हानिकार गैस पैदा नहीं करदा ते इसलिए CNG दा अपजो करन दे नाल शेहर दा प्रदूशन काट होया है ठीक है तुछ देख जड़े जाओ ते जो बसेज ने ओ हरे रंग दियाने ठीक है जी ग्रीन लीन उजड़ाएगा है और वो प्रजेक्ट कार दियाने ते उधा मतलब किये कि ए बसा या आटो या टैक्सी जो कारा चल दिया हन जी ग्रीन कलर दिया हन ते ओ सी एंजी ते पर चल रही है ने तों वच्छिओं तोलना मतलब कहसानों ऊर्जा दि रूप जो रिच तोफिछ नए करनी है किस ओनों एल पीजज़ झी जयदा ओर दिया या लंकरी जयदा ओर जय दिया इल पीजी प्र दूशन कर दियां जय एस मामले दोच आपा अननों तोंञ अ विच गरत ders बंशागधे नह तो एक ग्राम जालके 50 किलो जूल उर्जा दिन्दी या, ठीक है, जितके पल लकड एकल करिये, तहां उसरफ 17 किलो जूल दिन्दी है, मतलब के जो लकड असी, 1 ग्राम जलाने हैं, तो हुने सिर्फ सतारा किलो जूल सानु उर्जा देनी है, ताग, तो फिकेड़ा लालने ज् विच्ता एल्पीजी लकडी नालों बैतर है तुछी गलकार लेने आप पर्दूशन दी एल्पीजी है ना एहे पर्दूशन रहत बाल लणेया एच कोई पर्दूशन नहीं होंदा जद की जड़ी लकडी है एदेच तुँ आं होंदा या ती हानिकर गैसा में निकल दिया हा प्रशन पंज कारण दसो बिजली उपकरना नाल संबंदत अग उत्ते काबू पाउंड़ी पानी दी बड़तों नहीं करनी चाहिए प्यारी बच्चियों गल्प बिजली दी हो रही है बिजली दी उपकरना दी तेसा नूँ पता है कि पानी जड़ाया ओ बिजली दा की ने किया है एไ derechos फॉचा लगाए गए आ जड़ा आं पानी जडया बिलकूल सुद्ध पानी है कि इना सारे भी दी डार लंग सकती है as विजली तरह नहीं है पानी दे ख़ड़े करा में चांदा है जोद रूप उदाया कशिदत पानी कशिदत किता पानी पानी जड़ाया इही बिजली तरह लग सकती है पर जदो आसी पानी दे नाल उस आगनों पुझाओं दी कोशिश करांगे फिक होएगा कि बिजली तरह जड़ी है उस पानी दे विच्छों लंग जाएगी जित जिते पानी जड़ाया है और टच करेगा पहुंचेगा बिजल सब्सक्राइब करना दाल समंदत आग उत्ते काप पाउंड़े पानी दी वर्तों नहीं करनी चाहिए जिक है कि कुशन सब्सक्राइब है लपीजी लकडी नालों बदिया करेलू बालन है जस्टों आप पानी पिछले प्रशंदे उत्तर पां किता है कि जो लपीजी है साफ सुथरा बालन है बाद केलोरी मुल है इस्टा लकडी नालों ऐसका के है पदिया करेलू बालन है नेक्स चाहिए कुल कागच आप असानी नाल आग फार लेंदा है जटकी अल्मीनियम दे पाइप दे चोहां पास्यों उत्ते लप्तिया गया कागच दा टुकड़ा अग नहीं फार दा साफनों प्यारे बच्चों पता है कि ताप दा संचार हूंदा है ठीक है हुन हो की रहाया कि जदो असी उस अल्मीनियम दे पाइप दे चोहां पासे कागच दा टुकड़ा लपेड देता हूं ठीक है ते उत्तिनल की हो रहाया कि जो कागच है वो अपने प्रजलन ताप बान तक नहीं पहुंच रहा क्योंकि ताप जड़ा है गया तो सारा सारा ज ठीक है ते इसका की ताप दे स्थानंतरन दे कारण कागच दाया अपने प्रजलन तापमा तक नहीं पहुंच रहा एसका कि उसनों अग नहीं लाग रही है ठीक है एदे नालदी कपाँ प्रेक्टीकल किता है लेब दे विच जिदे विच असी एक कागच दा जड़ा है प्रजलन तापमा तक पहुंच नहीं लगी राइट सो कुशन नमबर 6 हड़े कुल है मुंबती दी लाट दा लेबल किता हुए चित्र बनाओ प्रेस यूँ मैं आज शूकिता है रिड़ न डीपद खेतर सब्तों वादघ होंदा है थे ब्याये मद्गेटर है कि यह ब्लू कलर मतलब जड़ा सब तो बाहरी खेतर होंदा ना जड़ा सब जयदा ताप राख दाया ओंदाया ब्लूश कलर दा ब्लूश कर दब बहुत लाइट जया फेड़ीड जया ब्लूश कलर लूंदा क्लियर ने जनी आंदा होंदा ते बिलकुल एज दे उपर अपर लाड बनालने या दी आलो ची लाड तक हस्वरिया बन गई या अदे खो जी उस तो बाद आई डाखेतर हैगा ना बार लाखेतर आखेतर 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 यह आँ तो लोटे तो नू दखाई नहीं देंदाया या ब्लूश को लर्दा हूंदाया ही ते इज सब त ज़्यादा थाफ होंदाया दे विच तो इस विच सब तुबाद थाफ होंदाया जो सेकेंड नबर थे हैं वह आलाया आवाला जी ठीक है ओके औरेंज कलर दांदाया इस अब तो जड़ा काट गरम होंदाया ओंदाया वह बिलकुल अंदर लगेतर आवरा इत्या मैं दखा ज़्या बनीता है जो फेर भी लाट राई रही रही है अनुक्लिर है ना फेर तुसी यह प्रेक्टिकल करना चाहो ना एक तुसी माचेस तिली लेलो ते उस ता जड़ा मसाले वाला पाख है गाया उस ना इस लाट दे उपरों दी लेके जाओ तो देखों के जमें माचेस जड़ा मसाला है गाया लाट दे उपरों दी यहने की एद्र दिलंगेगा उन्हों चाटिया कला जनी है चाटों से माचेस तिली ने आग फाल ड़नी है जदो अपा अब इच्वन दिलंगा वांगे उसी यहनू मसाली पास यहनू थोड़े चरबाद लगेगा थोड़े टा जड़ा सबतों गरम खेतर है और बार ला खेतर होंदा या तर बार ला खेतर है थिक है ऐसले जोड़ों भी असी तो सोई दे विच ममी होना नो खाना बना दे देखिए तहां से नों जरूर गैड़ कर देए कि जड़ी फ्लेम है जड़ी लाठ है और पतीले दे साइड़ा सोन एक आनी चाहिए ओगी है राइट पतीले देख्या अग जड्य पाहने चाहिए दी एकिए अ द्दाना वहें कि पतीले देख्या थे साइड़ा तो जड़ी हागी आग निक्कल दी बाई ओए फेता सारी वेस्ट हो जाएगा फ्यूल ठीक है जी और जिए सरी फेस्ट हो ही है सो तुसी काफी बालन चाह सकते हैं सब्सक्राइब अगला प्रश्ण है कि इस प्रश्ण साथ सब्सक्राइब है कि बालन दे कलोरी मुलनू किस एकाई नाल पर दर्शित किता जानता है सब्सक्राइब नाल पर दर्शित कर सकते हैं कि नेक्सट है प्रश्ण आठ है साथ इकोल समझाओ कि कार्बन ृईच्छड किस तरह आगनों काबू कर दी है यह रिच्थो लग मैधि क्रपा तकि कार्बन balls डायक्सड जड़ी है और गैस हावातों पार हां थी यह ठीक है ? ते सबन् reflect कि कोई वस्तू oxygen दी मुझूदगी देविच बाल दी है ते कर्मेट अकसाइड की कर दी है एक अगदे आदे आशे दवाले इक गलाफ गलाफ हूंते न estásब यह इक है जैदा गलाफ हूंता in जाई हिए ओसे ती जैनल एक गलाफ ऑना देन में आप इस नहीं हो देन्दा तो आपक्सिजन दी जड़ी प्रेजन से खतम कर देन्दा मतलों और अपूर्ती जड़ी है यह उसनों नहीं हो देन्दा जुक्त नियुक्त अणुकक्त नित्警 जी है कि यह संवाफ ले कर देनी है तब बदार्थ जले गई नहीं तेसले कार्मन डाइक साइड जड़ी है गी है अग मुझान वास्ते बहुत ही बदिया रोट ले कार दिया है ठीक है अगे है साधे को प्रशन नम्बर नौ हरे पत्यां दे टे नू जलाऊना मुश्किल होंदा है प्रन्तु सुके पत्यां काल हरे पत्यां दी हो रही है देखो हरे पत्य जड़े या इस ता मतलब पानी पर पूर होने है ठीक है जी एन अच्छ मनमी बहुत हुंदी या जड़े सुके पत्य है उन अच्छ पानी है नहीं वाशब बनके उड़ गए हो जद वाशब बनके उड़ गए ता ओ पानी जि और हभा देना ऑक्सीजन भी आ गई उस पात्य दे भी उन गाले उन उत्डिये के ऑक्सीजन टे वपलन डे ज़रलटोटोटपी हूं-धी है इसलिए सुक्की बतियां देटे नो अग असानी नाल लग जानती है अगला प्रश्चन साथे कुल है के सोने अते चांदी नो पिगलाउन दे लई सुन्यारा लाड़ दे किस खेतर दी पर तो करता है मैंना प्रश्चना दे विच्छी यसी पड़ जिगा ना के वी लाड़ते जड़े है चांदी ग्रम पाक जड़्ा है अगला प्रशन है एक प्रजोग विच सो कुश्चन है कि 4.5 किलो ग्राम बालर नो जिलाया गया ते उर्जा प्राप्त हुई 1,80 किलो ते प्रोशन यह है कि सड़कुल किन्नी किलोरी मान जड़ाया वो दा फ्यूल दा मिलिया सान नू तो उधे लिए साथे कूल फॉर्मूला की है सान पता है किलोरी मान हुंदा की है गया वो हुंदा है किलो जूल प्रती किलो ग्राम सो किलो जूल किन्हेता है जड़कुल 1,80,000 किलो जूल ते इन्हों ड्वाइट के ना करांगे 4.5 के जीना सो इन्वाइट करके देख लांगे असी साथे को जो अंसर आएगा वो आएगा 40,000 किलो जूल ठीक है सो ए राइट वे है करन दा तुस्यास नो फॉलो नहीं करना तुस्यास नो फॉलो करना है किलो जूल प्रती किलो ग्राम राइट कोई वे रहारी मान जड़ाया अगंदा किलो जूल रदी किलो ग्राम ये फॉर्मूला लगाना है बारवा प्रश्चन है की जंग लगण दी किरिया नू जालन केहा जा सकता है विस्तार सहित समझाओ पेरे बिच्चियों जंग लगण दे लई की कंडिशन है के लोहे नू नमी यूगत हवा विच रख्या जाना चाहिदा है ठीक है ताही जड़ाया उसनू जंग लगएगा एह जली आइरन अक्साइड दी परतनाल टाकर जानता है ते एह प्रक्रम जंग लगणा खांदा है ते इस तीजडी परत है उसमसी कहने है जंग हुन प्रशन एह है कि इसमें जालन क्या जानता है पैरे बच्चियों जालन वास्ते देखो जो तो जालन होंदा है ना ता उस विच लाट ते ताप इस दोनों निकलने चाहिए थे हैं लाट ते ताप तुसी कर देखे है भी जंग लगएगा होबे किसे लोहे नों तो तो देख लाट निकल दीओ भी ते ताप भी होबे नहीं ना ऐस लए जंग लगएगा है नों असी जालन नहीं कह साकते ठीक है प्रशन तेरा है साधे कोल के अबीदा ते रिमेश ने एक प्रजो किता जिस विच बीकर विच रखे पाणी नू गरम किता गया अबीदा ने बीकर नू मुमत्य दी लाटते पीले पागते कोल रखे रमेश ने बीकर नू लाटते सबतों बाहरी पागते रखे किस दा पाणी कट समय विच गरम होवेगा प्रशन देखो के अबीदा ते रमेश ने प्रयोग के ताएक अबीदा ने बीकरनू मुमत्ती दे लाड़ दे पीले आ देखो आवला अबीदा ने किते रख्या लाड़ दे पीले पाग दे वेच ते रमेश ने बीकरनू रख्या लाड़ दे सब्तों बाहरी पाग ते यसी जाने धें हम कि लारड़ दर सबतों बारी पाग उन्था ना सब तों ज्यादा गरम होता है सब तों गरम पाग ठीक है ते जडा पीला पाग है गादसे अना ने यृत jornal कि हुएगा यृत तंस भी ऐतना कर दर कटा पान हुएगा ह। ठीक है सो सही उत्तर जड़ाया हो यह होएगा कि रमेज दा पाणी कट समय विच गरम हो जावेगा क्योंकि उस दा जो उसने जो लाट है ओक लाट दा सब्तों बाहरी पाग दिवर तो गार रहे है या जितने सब्तों ज़्यादा तापमान होंदा है सो उत्तर होएगा कि रमेज दा पाणी कट समय विच गरम होवेगा क्योंकि जवाला दा सब्तों बाहरी पाग सब्तों वद गरम होना है तो मिचियों होना सी जन्रल जएए बहुत ही छोटे उत्रा वले प्रशन करने हां करो कि साड़े देशते पिंडा मिच केड़े बालन बॉर्तों विच्छ लरे आई बाल्षा है थीक है प्रशन दूसरा है कि दिते गए ठोस बालना वीच नहां बादर है पाथियां दा को ले लगोडी दा टा एन दिन दे तेल । तिन बालन दे नाम दसो दरब बालन जड़े हूं दरब बालन जलू दरब बालन एथे दददा लिखे न अगला प्रशन है जो तो बालन जाल देहन ता की हुंदा है जो तो बालन जाल देहन ता प्रकाशती ताप उर्चा पैदा हुंदी है प्रकाशती ताप उर्चा जलन दे ताप की है ओ कर तो कर ताप माँद जिस हुते कोई जलन चील पदार ता अक्सीजन कैस दी मुझूद की देविच अगफाड लेंदा है ते ओ हो जलन अदे ताप पैदा करदा है ठीक है जी दो तरह पतार ताप ना लिखो जिनना दा जलन ताप बहुत काट है अलकोहल ते इथर एन दा जलन ताप बहुत काट है बिजली द्वारा लगी अगनों बुजाओं लई किस तरह दे अग बुजाओं जंतर जिन्वासी अगनी शामक कहने हां फायर एक्स्टिंग्यूशर इन इंग्लिश दी परतों हुंदी है सो उत्तर है बिटा कार्बन टेट्रा क्लोराइट दी जड़ा कार्बन टेट्रा क्लोराइट है आग बुजाओं जंतर इस दी बरतों हुंदी है जालन की है जालन एक एहोजेया प्रकर्म है जिस विछ बदार्थ नो अकसीजन विच जलाओं न लाल टापते प्रकाश पैदा हुंदा की पैदा हुंदा है तापते प्रकाश प्रशन दस बालन दे केलोरी मुल दी प्रिवाशा दियो ये बच्चों जी पहला भी कर चुकी है कि जो तो एक किलोग्राम पदार्थ या बालन पूरन रूप विच बालता है ठीक है ता ओह ता हुँ जिनी उर्चा पैदा करदा ना ठीक है उसनों दा कलोरी मुल के आजानता है तो यह उसना कलोरी मान होएगा प्रशन है कि तेल वाली अग नूब जाओंड़ी केडा अग बुजाओं जैंतर पड़ते जैंता है जैडि तेल नो अग लग दी है उस विच चाग दी वर्तों कर दी है चाग वाला अग बुजाओं जैंतर तेल नाल जड़ी अग लग नहीं है लग दी है उसनों वाशी पजान वाशते फॉम ठीक है चाग वाली तेल बुजाओं जैंतर दा बुजाओं जैंतर दा बर्तों करते है लकडी दा कोला लकडी दी तुलना विच वधिया बालन क्यों है क्योंकि लकडी दे कोली दा कलोरी मॉल लकडी दे कलोरी मॉल ना लो वाद है इसले लकडी दाल लकडी दी तुलना विच यानि कि जड़ा है जड़ा लकडी दे कोला है वो लकड़ी दी तोलना विच बदिया बालन है केड़ा बदिया बालना लकड़ी दा कोला लकड़ी दा कोला लकड़ी वकाबले ज्यादा बदिया बालन है लकड़ी दा कोला दा चीक है नेक्स्ट खंड़ कोल है मुमत्ती दी जुआला दे नाम रिखो सब तों ठंडा अंदुरूनी खेतर फिर मद खेतर थोड़े उस्तों गरम ते सब तों गरम होंता है बारना अधीपत खेतर नेक्स्ट असाड़े खुल दो अजय पतार था है नाद दिखो जो अग मुझाओं दे कामाओं दे हन ठीक है जी पाणी चाग रेथ भी है ठीक है जी तो फिर कार्बन टेटर कोल राइड भी है सो यह चार हो गए अपने को नेक्स्ट है साड़े खुल नेक्स्ट है कि कोई तेन जरन शिर्पदार था देन ना लिखो तो फिर बिच्चियों कागज लकडी रसोई गैस सी एन जी ठीक है जी ए सारी है कोला ए सारे जड़े ने जलन शिर्पदार था ने ठीक है ते इस देनाल ही सड़ा लाट ते जालन या गली जालन ते लाटना संबंदत पूरा अध्याए ते देनाल संबंदत जो जरूरी प्रशन से वह सारे का ले हां ते पेरे बच्चियों जे तुसी एक वीडियो चंगी ठीके ना देखी है ता मेरा दावा है कि कोई भी कोश्चन तुसी एस अधे नाल संबंदत मिस नहीं करूंगे पेपरा देवेच ते उमीर करना कि वीडियो तो चंगी लगी होईगी ते प्लीज इसनों शेयर करे हो ते जे सब्सक्राइब न अन्यसलिनों सब्सक्राइब जडूर कर लो अल एक दनना चीक थे मैं सब्सक्राइब सो प्लीज सब्सक्राइब के तो आई होप के एवीडियो तो अदेलि काफी लाई है बंद रहे होगी ते नेक्स ताम बियसी एस तो वीडियो वीडियो बनावांगे साहनम एंकरेज कर you all the very best and wish you the best and the happy learning thank you very much